मैं चंगेज खान हूं, जिसका जन्म 1162 में mongolia के बीहड़ मैदानों में हुआ था, एक कठोर दुनिया के बीच जहां ताकत और चालाकी के माध्यम से जीवित रहना संभव था। मेरा प्रारंभिक जीवन कठिनाइयों से भरा था। मेरे पिता की हत्या के बाद गरीबी और निर्वासन का जीवन जी रहा था, लेकिन प्रतिकूल परिस्थितियों ने केवल मेरे दृढ़ संकल्प और महत्वाकांक्षा को बढ़ावा दिया। 1206 में मैंने मंगोल जनजातियों को अपने शासन में एकजुट किया, महान खान बन गया और मंगोल साम्राज्य की स्थापना की। मैं एक विजेता से भी बढ़कर था। मैं एक दूरदर्शी नेता था जिसने खानाबदोश योद्धाओं को एक अजेय शक्ति में बदल दिया। मेरा साम्राज्य इतिहास का सबसे बड़ा सन्निहित भूमि साम्राज्य बन गया, जो पूर्वी यूरोप से लेकर Asia तक फैला हुआ था। यह केवल विजय की उपलब्धि नहीं थी, यह एकता, संगठन और सैन्य रणनीति की शक्ति का प्रमाण था। मेरे बारे में एक कम ज्ञात तथ्य यह है कि मैं धार्मिक स्वतंत्रता और सहिष्णुता पर जोर देता हूं। ओझा होने के बावजूद मैंने दूसरों की मान्यताओं का सम्मान किया और अपने साम्राज्य में पूजा की स्वतंत्रता दी। इस समावेशिता ने मेरे विशाल प्रभुत्व की स्थिरता में योगदान दिया। मुझे अक्सर मेरे सैन्य अभियानों के लिए याद किया जाता है, जहां मैंने नवीन रणनीति अपनाई जिसने युद्ध में क्रांति ला दी। मैंने वफादारी और सौहार्द को बढ़ावा देते हुए अपने योद्धाओं को अनुशासित इकाइयों में संगठित किया। मैंने मनोवैज्ञानिक युद्ध का उपयोग किया, अपने दुश्मनों में तेजी से हमला करके डर पैदा किया जहां उन्हें कम से कम उम्मीद थी। मध्य Asia के एक समृद्ध और शक्तिशाली साम्राज्य ख्वारज्म की घेराबंदी ने मेरी शक्ति का प्रदर्शन किया। उनकी राजधानी समरकंद के पतन से पूरे क्षेत्र में सदमे की लहर दौड़ गई, जिससे एक डरावने नेता के रूप में मेरी प्रतिष्ठा मजबूत हो गई। लेकिन मेरा प्रभाव सैन्य विजय से कहीं आगे तक बढ़ा। मैंने शासन की एक ऐसी प्रणाली स्थापित की जिसने योग्यता और निष्ठा को प्रोत्साहित किया। मैंने पूर्व और पश्चिम को जोड़ने वाले Silk Road के साथ व्यापार, संचार और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा दिया, जैसा पहले कभी नहीं हुआ। पैक्स मंगोलिका या मंगोल शांति ने विचारों, प्रौद्योगिकियों और संस्कृतियों के आदान प्रदान की सुविधा प्रदान की, जिससे वैश्विक संपर्क के युग की शुरुआत हुई। इसके अलावा मेरे साम्राज्य ने भविष्य की सभ्यताओं की नींव रखी। मंगोल साम्राज्य ने यूरोपीय लोगों को कागज, छपाई और बारूद जैसे एशियाई नवाचारों से परिचित कराया, जिससे पुनर्जागरण की शुरुआत हुई और इतिहास की दिशा बदल गई। मेरे शासन का प्रभाव हालांकि विवादास्पद था, निर्विवाद रूप से गहरा था।
जिसने दुनिया को अकल्पनीय तरीके से आकार दिया। फिर भी मेरी विरासत जटिल है। मैं युद्ध में क्रूर था, लेकिन मैं वफादारी को भी महत्व देता था और अपने अनुयायियों को उदारतापूर्वक पुरस्कृत करता था। मेरी कानून संहिता यासा ने मेरे साम्राज्य की स्थिरता सुनिश्चित करते हुए अनुशासन लागू किया। मैंने आर्थिक समृद्धि और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा दिया, जिससे मैंने जिन भूमियों पर विजय प्राप्त की, उन पर स्थायी प्रभाव छोड़ा। इतिहास के इतिहास में मुझे एक क्रूर विजेता और दूरदर्शी नेता दोनों के रूप में याद किया जाता है। मेरा जीवन महत्वाकांक्षा, एकता और अनुकूलनशीलता की शक्ति का एक प्रमाण था। जैसे ही मैं विशाल मंगोलियाई मैदानों पर सवार हुआ, मैंने एक जुड़ी हुई दुनिया का सपना देखा, जहां विविध संस्कृतियां सह अस्तित्व में थीं और पनपीं। अपने तरीके से मैंने मानव इतिहास की टेपेस्ट्री पर एक अमिट छाप छोड़ते हुए उस दृष्टिकोण के लिए आधारशिला रखी।